दोस्तों आज इंतजाम खतरनाक है क्योंकि भाई बुला लिया अपने बाई ओल्ड कम्प्यूटर को सबसे ज्यादा रिलेटेबल चीज है भाई अभी राइट नो देखे तो यह मेरा बाई ओल्ड कम्प्यूटर है जहां पर यार स्पेक्स ऐसे खीच तीन मचा के उड़ा द अज इसको बार यह कुछ अच्छा देने की तो यह पीसी के बारे में बता हूं तो काफी पर पास्ट में भी बात कर रखी है आप लोग काफ इंटरस्ट रखते हो वैसे आपकी PC के क्या सब्सक्राइक से लाइक है हमारे के अगर बताओ मेरे जो यह PC है इसका आप सुनके हर दिया था पर फिर वह इस्टिक खराब हो गई तो अभी भी करेंटली भाई 48GP RAM इसके अंदर एट देखा जाए तो एक डिसेंट सा PC है डिसेंट क्या कुछ भी नहीं है इसमें गेम वें तो भूली जाओ और हाड ड्राइव लगी ती उपर से अटाज यह सिस्टम पूरा स पर आज की वीडियो भाई बेसिकली यह PC users के लिए अगर आपके पास AMD या Intel का ऐसा कोई पूराना PC है जो 10-12,000 यह 15,000 के प्राइज में होगा तो आज यह 5,000 पॉकेट में पैसे ही नहीं भाई बचे यह 5,000 ही बचे में अब यह 5,000 से अब आपको बताने वालों क्या चीज इसमें बहुत सारी चीज़ अपग्रेड कर सकते हैं जो मैं आपको बेस्ट बताने वालों जिससे पर्फोर्मेंस होगी वैसे आप लाइटिंग के लिए बहुत कुछ कर सकते हो अब हमें क्या करना सबसे पहले यहां पे देखो अपना आपको मधरबोट देखना है अगर व इसको इंस्टॉल कर देना है तो यह प्रोसेसर में मजे की बात यह अभी तक इसमें दो कोर का था ना यह चार कोर का हो गया तो ठीक है प्रोसेसर अपना बैस्ट हो गया इसके बाद रैम पर आपको चली जाने एट जी बी की रैम स्टिक उठाओगे तो हजार रूपए से ज्यादा की नहीं आएगी थाउजन रूपीड मैक्स यार वह बिल्कुल उसको भी पर्चेस कर लेना है अगें लिंक आरें देस्क्रिप्शन आप ले सकते हो महां से और नेक्स्ट अगर पार्ट की बात करें अपना वह वाले पर हम लोग जाएंगे क्योंकि हमें जीटिए यहां एक गड़वड हो सकती है अगर आपका Motherboard प्रोसेसर सपोर्ट ना करें फिर क्योंकि आपका Motherboard शायद Pentium सीरीज का होगा तो फिर आपको क्या करना है मैं बताँ पांच जार के बजट में सबसे पहले आपको एक Motherboard लेना है अगें Motherboard में आपको पहले अपग्रेड करना पड़ेगा उसके बाद प्रोसेसर एक खरीद लो जो मैंने बता है ना आइफाइफ था जेनरेशन वाला उस पर ही जाना है तो Motherboard प्रोसेसर और हाँ आप राम बढ़ा लेना या फिर SSD जो आपका मन करें तो उससे आपका PC थोड़ा बेस्ट हो जाएगा फ्यूचर में पैस यहां पर यूज करें जो मैंने अभी आपको बता है ना आइफाइव हो गया अपना धर्ड जेनरेशन के आसपास का है और उसके अलावा बाई रैम अपनी आए 8G वी आ गए स्टोरेस तो चलो ठीक है यहां मैंने एर गेम्स भी रखी है ऐसी बात नहीं है हमने जब इस पर GTA 5 टेस्ट करी गेम अगेन भाई लो ग्राफिक्स पर चल रही है खेलने लाइक है एक आदमी के लिए recording recording कुछ भी पॉसीबल नहीं है बस आप हलका फुलका खेल सकते हो इंजॉय कर सकते हो फोर इंजॉयमेंट यार आगे बड़े Minecraft ऐसी गेम है जो आराम से चल रही थी इव आपको एक complete जजबा पता चल जाएगा क्या इसकी यार रियल परफॉर्मेंस है बागी दोस्तों इस PC को भाई करने का जो अप्ग्रेड़ेट दस अजार वाला बता रहा हूं इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे भी जा सकते हो हैं PC भाई करने की वाईबसाइट हमारी ह बिल जाएगा तो महां से आप परफॉर्मेंस है मतलब आप यार अगर बिल्कुल ही एक्दम लो पे थे ना 10 fps मिल रहे थे 12 fps तो उससे 30 fps तक आराम से पहुंच सकते हो और कुछ गेम्स तो यार लाइक माइनक्राफ इन सब को आराम से खेलता हैं दोस्तों के साथ भी और GTA 5 म अब यहां जैसे बताया हमने टेस्ट वेस्ट करी थी गेम इस रुणिंग डीसेंट एकदम लो ग्राफिक्स में अब हाय तो हमने यह मीडियम भी नहीं चला सकते हो अपने बर के लिए वह यह बीस पच्छीस एप यह थिक ठाक चल जाएगा यह इंटल के लिए जाना है तो भाई AM4 socket चाहिए होगा अब उसका mother body लेने जाओगे वही कम से कम 5000 तो मिनीमम मान के चलो फिर प्रोसेसर भी आपको एक डीसेंट तो लेना ही पड़ेगा जैसे अपना i5 का 3rd generation है यह चार कोर का ऐसा कुस तो लोगे तो वहां पे राइजन का 3200G यह 2200G भी ले मैं तो बोलूँगा इंटल में shift कर जाओ वह अच्छा है अगर नहीं करना चाहते हो तो भाई RAM और SSD यही दो चीज है जो आप upgrade कर सकते हो RAM बढ़ा लो 8GB पहुंचा दो और SSD तो आप लोग समझी चोगे 248GB 256 जो भी अपना रहता है उसको minimum आपको रखना है यही आप AMD में क पसंद आईयो अगर पीडियो पसंद है बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो सब्सक्राइब बंद ए टेक रिलेटेड वीडियो के लिए शेयर करते हैं ना मिलते ने अफ्टियो में तब तो के लिए बाई आर जाए हिंग जाए भारत वंदे मातरम